दोस्तों, jio financial service की बात करें तो क्वार्टर फोर के पहले ही स्टॉक ने ज़बरदस्त धमाका किया है। बहुत ही ज़बरदस्त तेज़ी के साथ स्टॉक आगे बढ़ रहा है और ज़बरदस्त वॉल्यूम टॉपर बना हुआ है। तो ये जो तेज़ी बने इसके पीछे रीजन क्या उसको समझने की कोशिश करेंगे। और आप देख सकते हो कि एक फ्रेश हाई बना दिया, एक ऑल टाइम हाई बना के क्या स्टॉक इसी तरह से दौड़ते हुए 400 को क्रॉस कर जाएगा, जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। क्या इस समय हमें जियो फाइनेंशियल में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए? आप ये देख ही सकते हो कि कंपनी लगातार काफ़ी अच्छा प्रदर्शन कर रही है और आप देख सकते हो कि इस रिजल्ट के अंदर पॉजिटिव संभावना दिख रही है और इसका असर यहाँ पे देखने को मिला, जबकि बाजार में नरमी का वातावरण है। और एनबीएफसी की ये जो कंपनी है जो आने वाले समय सीआईसी बनने की तरफ आगे बढ़ रही है और लगातार एक के बाद एक नए बिजनेस अनाउंसमेंट हो रहे, ये सारी बातें साबित कर रही है कि jio financial service कुछ अच्छा करता हुआ दिखाई देगा। तो क्या इस समय इन्वेस्टमेंट करना चाहिए? लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो अभी 11 बजे के आसपास का टाइम है। B S E Sensex 72,982 के स्तर पर, जहाँ पे मात्र 38 पॉइंट की तेजी यानी 0.053% की तेजी है। वैसे बाजार की शुरुआत तो काफ़ी अच्छी दो सौ ढाई सौ पॉइंट की तेजी के साथ हुई थी, लेकिन बाजार टिक नहीं पाए। बाजार में कुछ गिरावट भी देखने को मिली। इस समय बाजार संभलने की कोशिश कर रहा है, ग्रीन जरूर है, बड़ी तेजी नहीं है। और दूसरी तरफ निफ्टी फाइनेंशियल सर्विस में तो गिरावट है, 21,096 के स्तर पे 0.01% की गिरावट है। तो बाजार में दबाव दिख रहा है, लेकिन उसके बावजूद भी jio financial service लगातार दौड़ रहा है। अब आप ये देख ही सकते हो कि स्टॉक की शुरुआत ही पॉजिटिव हुई 369 पर, क्लोजिंग थी कल की 361 के आसपास। इंट्राडे में 384 का इसने हाई बनाया और जो लो है वो 367 का है। तो काफ़ी ज़बरदस्त दौड़ लगाई निचले लेवल से और इस समय ऊपरी लेवल के आसपास ये 383 के आसपास ट्रेड करा स्टॉक, जहाँ पे 6.08% की शानदार तेजी बनी हुई है। ये काफ़ी दिनों के बाद स्टॉक के अंदर ज़बरदस्त करंट दिखाई दे रहा है। वॉल्यूम भी बहुत ज़बरदस्त है। पिछले एक महीने पहले इसका 4 करोड़ का वॉल्यूम था, 1 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। 1 वीक पहले भी 4 करोड़ का वॉल्यूम हुआ, 2 करोड़ की डिलीवरी उठाएगी। और आप देख सकते हो कि यहाँ पे कल 5 करोड़ का वॉल्यूम हुआ था, 2 करोड़ का डिलीवरी बेस काम हुआ और आज सुबह सुबह ही देख सकते हो कि 5 करोड़ का वॉल्यूम हो चुका है 10:30 बजे के आसपास ही, जो ज़बरदस्त वृद्धि की तरफ इशारा कर रहा है। पूरे बाजार में वॉल्यूम के मामले में jio financial service नंबर 3 पे है, तो काफ़ी ज़बरदस्त प्रदर्शन करता हुआ दिखाई देगा jio financial service. अब आप देख ही सकते हो इंट्राडे का लो 367 लेकिन हाई 384 का है, जो बिल्कुल एक आज फ्रेश हाई बना दिया, एक नया इतिहास रच दिया स्टॉक ने, लगातार दौड़ रहा है। अब इसकी परफॉर्मेंस को देखें तो 9 अप्रैल को स्टॉक 367 के आसपास है, जहाँ पे 0.4% की गिरावट हुई थी।
दस अप्रैल को स्टॉक की क्लोजिंग 370 के आसपास रही, पॉइंट सेवन परसेंट की तेजी के साथ। बारह अप्रैल को स्टॉक आ गया 372 के आसपास, जहाँ पे पॉइंट फाइव परसेंट फिर से तेजी बनी। पंद्रह अप्रैल को स्टॉक में काफ़ी बड़ी गिरावट हुई, 354 के आसपास स्टॉक आ गया 4.8% की बड़ी गिरावट के साथ, क्योंकि बाजार में भी ज़बरदस्त गिरावट हुई थी। लेकिन 16 अप्रैल को स्टॉक फिर रिकवर कर गया गिरते बाजार में भी 361 के आसपास, जहाँ पे 2.1% की तेज़ी देखने को मिली, जबकि बाजार में 450 पॉइंट की गिरावट थी। अब जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, इस बार क्वार्टर फोर में एनबीएफसी काफ़ी शानदार कर सकते हैं। करीब 15% की यहाँ पे लोन ग्रोथ में वृद्धि देखने को मिल सकती है, यानी एसेट क्वालिटी में ज़बरदस्त सुधार हो रहा है और एनबीएफसी पे लोगों का भरोसा इसमें काफ़ी अच्छा बना हुआ है। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने एनबीएफसी पे कमर देखो लगाम कसी थी पिछली बार, और आप देख सकते हो कि एनबीएफसी से कहा था कि वो अनसिक्योर्ड लोन ज़्यादा न बांटे और रिस्क न बढ़ाए। तो अब वो सारी बातों के बावजूद भी जो इस तरह से जो ग्रोथ दिखाई दे 15 से 17% की 2024 के क्वार्टर फोर के लिए, वो इशारा कर रहा है कि लोग आने वाले समय भी एनबीएफसी पे ऐसे ही भरोसा बनाए रखेंगे और काफ़ी अच्छी संभावना पॉजिटिव दिखाई देगी। तो ये रिजल्ट की जो संभावना है यह जियो के लिए भी इस बार अच्छी दिखाई दे रही है। अब jio financial service के लिए जो एक पॉजिटिव ट्रिगर रहा, तो ब्लैक रॉक के साथ में इन्होंने ब्रोकिंग बिजनेस में एंट्री की संभावना तलाश ली और दोनों ने मिलकर इसके लिए 50-50% की पार्टनरशिप की है। अब दोनों मिलकर ब्रोकिंग बिजनेस में तेज़ी से आगे बढ़ेंगे और जिस तरह से बाजार में ज़ेरोधा हो, upstox हो या फिर एंजल उनको टक्कर देने के लिए तैयार है, आने वाले समय ब्रोकिंग बिजनेस में भी ये कंपनी नंबर वन बन सकती है। यानी आप समझ सकते हो ये बिजनेस इनको बहुत ऊंचाई पर लेके जा सकता है। इससे पहले इन्होंने म्यूचुअल फंड का बिजनेस भी शुरू करने के लिए परमिशन मांगी है, सरकार की तरफ से अभी अप्रूवल नहीं मिला है। जैसे अप्रूवल मिलेगा म्यूचुअल फंड का बिजनेस भी कंपनी शुरू करने जा रही है। तो कुल मिला के ये जो बिजनेस एक के बाद एक जो हो रहे हैं और ब्लैक रॉक जैसे बड़े ग्लोबल इन्वेस्टर का साथ मिला है, जिससे इनका बिजनेस बिल्कुल आपको पटरी पर आता हुआ दिखाई देगा। अब कल हमारे सामने क्वार्टर फोर का रिजल्ट होगा। अब पिछले रिजल्ट की बात करें तो जो आप देख सकते हो जो कंपनी का जो प्रॉफिट था उसमें 56% की गिरावट देखने को मिली थी। दिसंबर क्वार्टर में 294 करोड़ का टोटल प्रॉफिट हुआ था। तो ये देख सकते हो कि इसमें जो गिरावट थी इसके पीछे वजह थी कि बिजनेस अभी तक पूरी तरह से शुरू हुए नहीं थे, अब धीरे धीरे बिजनेस शुरू होने लगे हैं आने वाले समय में। यानी ये जो क्वार्टर फोर इस बार थोड़ा सा मामला पॉजिटिव दिखा रहा है, लेकिन क्वार्टर वन काफ़ी बेहतर रहने की उम्मीद है। यानी अभी इसमें ज़्यादा हम आशा नहीं कर सकते क्योंकि बिजनेस तो अभी भी शुरू होने लगे हैं, तो इसका जो फ़ायदा होगा वो तो आने वाले समय देखने को मिलेगा। जैसे जैसे बिजनेस बढ़ रहा है तो कंपनी का खर्च भी बढ़ रहा है। आप देख सकते हो कि जो कंपनी का खर्च है वो 98.95 करोड़ के आसपास रहा है पिछले क्वार्टर में, जबकि इससे पहले क्वार्टर टू में 71.43 करोड़ के आसपास था सितंबर क्वार्टर में। तो आप क्लियरली समझ सकते हो खर्च बढ़ रहा है, इसका मतलब बिजनेस बढ़ना शुरू हो चुका है और यही सबसे बड़ी बात है कि इसका एक पॉजिटिव ट्रिगर है। आने वाले समय कंपनी तेज़ी से अपने जियो पेमेंट बिजनेस के लिए भी कमर कस चुकी है और लीजिंग का बिजनेस भी शुरू कर चुकी है, जो एक बिल्कुल एक नया बिजनेस है और इसीलिए कह सकते हैं कि jio financial service आने वाले समय आपको शानदार रिटर्न दे सकता है।
अब आप देखो कि जो ब्रोकरेज फॉर्म है शेयर खान, उनके पास फिलहाल स्टॉक को खरीदने या न बेचने के लिए उन्होंने अपनी राय नहीं दी। उनका कहना है कि कंपनी की कारोबारी योजना अभी स्पष्ट नहीं है और इसीलिए हम इसके ऊपर कॉल नहीं दे सकते। अभी फ़िलहाल जब तक पिक्चर क्लियर ना हो जाए इसके बारे में कहा नहीं जा सकता, उनकी ये राय। लेकिन जीएम फाइनेंशियल ने कहा है कि 340 से 350 के आसपास इसने एक मजबूत बेस बना लिया है और मौजूदा स्तर पर स्टॉक पॉजिटिव लग रहा है, इसमें आपको खरीदारी करनी चाहिए। उन्होंने इसका टारगेट दिया 450 का। तो जीएम फाइनेंशियल बहुत ज़्यादा बुलिश है, लेकिन शेयर खान के हिसाब से अभी वेट करना चाहिए स्टॉक के अंदर। अब कुछ जो बड़ी डील हुई है सुबह सुबह, उन डील को भी डिस्कस कर लेते हैं, उनमें क्या संभावना दिख रही है। सुबह नौ बजकर पंद्रह मिनट पर देख सकते हो कि 369 की प्राइस है two lakh sixty nine thousand शेयरों की एक खरीदारी हुई। डील तो बहुत हुई, लेकिन जो दो लाख से ऊपर हुई उसी को डिस्कस करेंगे। फिर नौ बजकर अठारह मिनट पर थ्री हंड्रेड सेवेंटी फाइव की प्राइस है two lakh thirty seven thousand शेयरों की एक बिकवाली हुई। फिर नौ बजकर उन्नीस मिनट पर थ्री हंड्रेड सेवेंटी नाइन की प्राइस है two lakh fifty six thousand शेयरों की खरीदारी हुई। तो उसके बाद नौ बजकर इक्कीस मिनट पर थ्री हंड्रेड एटी की प्राइस है फोर लैख फोर्टीन थाउजेंड शेयरों की एक बड़ी प्रॉफिट बुकिंग हुई, यानी ऊपरी प्राइस पे प्रॉफिट बुकिंग भी दिखाई दे रही है। उसके बाद दस बजकर दस मिनट पर थ्री हंड्रेड एटी की प्राइस है four lakh thirty seven thousand शेयरों की एक बिकवाली और हुई बड़ी। उसके बाद दस बजकर दस मिनट पर उसी समय थ्री हंड्रेड एटी टू की प्राइस है two lakh seventy four thousand शेयरों की फिर से खरीदारी हुई। तो उसके बाद दस बजकर ग्यारह मिनट पर उसी समय देख सकते हो कि लगभग थ्री हंड्रेड एटी वन की प्राइस है टू लैख फोर्टीन थाउजेंड शेयरों की एक प्रॉफिट बुकिंग और हुई, यानी प्रॉफिट बुकिंग भी हो रही है। जैसे स्टॉक ऊपर की तरफ जा रहा है प्रॉफिट बुकिंग दिखाई दे रही है, यानी अभी भी लोग प्रॉफिट बुक करना पसंद करें क्योंकि स्टॉक ऑल टाइम हाई पे है। लेकिन खरीदार भी इस लेवल पे अच्छी खरीदारी कर रहे हैं 450 के टारगेट के साथ। ऐसे में निवेश किया जा सकता है और आप चाहे तो कल का इंतजार करें रिजल्ट का, क्वार्टर फोर के बाद अपनी रणनीति बना सकते हैं। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बड़े ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.